दोस्तों, इतिहास बताता है कि बड़े बड़े विजेताओं को भी जीत से पहले हताश कर देने वाली बाधाओं का सामना करना पड़ा था। उन्हें जीत इसलिए मिली कि वे अपनी असफलताओं से कभी मायूस नहीं हुए। हमारा इम्तिहान लेने के लिए भी ज़िंदगी में कभी जीत की खुशियाँ आती है तो कभी गम मिलते हैं। यह हम पर निर्भर है कि हम उनका सामना कैसे करते हैं। आइए एक छोटे से किस्से से इस चीज़ को मैं साबित करता हूँ। बायोलॉजी के एक अध्यापक अपने छात्रों को पढ़ा रहे थे कि किस प्रकार से एक कैटरपिलर अपने खोल को तोड़कर कैसे तितली में तब्दील हो जाती है। उन्होंने छात्रों को बताया कि कुछ ही घंटों में तितली अपने खोल से बाहर निकलने की कोशिश करेगी और साथ ही उन्होंने छात्रों को आगाह किया कि वे खोल से बाहर निकलने में तितली की मदद ना करें। इतना कहकर वे कक्षा से बाहर चले गए। सभी छात्र इंतज़ार करने लगे। तितली खोल से बाहर निकलने के लिए संघर्ष करने लगी, छटपटाने लगी। तभी एक छात्र को उस तितली पर दया आ गई। अपने अध्यापक की सलाह न मानकर उसने खोल से बाहर निकलने वाली तितली की मदद करने का फैसला किया। उसने खोल को तोड़ दिया, जिसकी वजह से तितली को बाहर निकलने के लिए कोई कड़ी मेहनत नहीं करनी पड़ी, लेकिन थोड़ी देर में वो तितली मर गई। वापस लौटने पर शिक्षक को सारी घटना मालूम हुई। तब उन्होंने छात्रों को समझाया कि खोल से बाहर आने के लिए तितली को जो संघर्ष करना पड़ता है, उसकी वजह से उसके पंखों को मजबूती और शक्ति मिलती है। यही प्रकृति का नियम है। तितली की मदद करके छात्र ने उससे उसका संघर्ष छीन लिया, उसे संघर्ष करने का मौका ही नहीं दिया। नतीजा यह हुआ कि वह मर गई। यही सिद्धांत दोस्तों हमारा हमारी ज़िंदगी पे भी लागू होता है। ज़िंदगी में कोई भी कीमती चीज़ संघर्ष के बिना नहीं मिलती। माँ बाप अपने बच्चों को शक्ति हासिल करने के लिए संघर्ष करने का मौका नहीं देते। इस तरह वे अपने सबसे अधिक चाहने वालों को इनडायरेक्टली नुकसान पहुँचा रहे होते हैं। पुरानी कहावत है दोस्तों कि यदि आप किसी को अपाहिज बनाना चाहते हैं, हैंडीकेप बनाना चाहते हैं, तो सिर्फ़ एक काम करिए, बस उसकी हर मदद करना शुरू कर दीजिए। कभी उसे अपना काम खुद मत करने दीजिए। आप पाएँगे कि वह बहुत बड़ा हैंडीकेप या अपाहिज हो चुका है। ऐसे अनेकों माता पिता हैं जो अपने बच्चे के सारे काम स्वयं करते हैं। वे कभी अपने बच्चों को अपने काम खुद नहीं करने देते हैं और वे ये सोचते हैं कि वे दूसरों की तुलना में अपने बच्चों को ज़्यादा प्रेम कर रहे होते हैं। लेकिन सही मायने में सच तो यह है दोस्तों कि वे अपने ही बच्चों को हैंडीकेप बना रहे होते हैं, अपाहिज बना रहे होते हैं। उनके बच्चे कभी भी आत्मविश्वासी नहीं बन पाएँगे। जब भी संघर्ष आएगा तो उनकी टांगें लड़खड़ा जाएगी, वे गिर पड़ेंगे। क्योंकि बहुत पुरानी कहावत है फ्रेंड्स कि गिरते हैं सवारी मैदान जंग में, वे तिफ्ल क्या गिरेंगे जो घुटनों के बल चले। इसका मतलब जंग के मैदान में वही लोग संघर्ष करते हैं जो घोड़ों पे बैठे हुए हैं। वे तिफ्ल, वे बुजदिल क्या संघर्ष करेंगे जो ऑलरेडी घुटनों पे हैं, जो हार मान चुके हैं। इसीलिए फ्रेंड्स, जीवन में संघर्ष का बहुत बड़ा रोल है। कुछ चंद पंक्तियाँ मुझे याद आती है दोस्तों कि मुश्किलें दिलों के इरादे आजमाएगी, ख्वाबों के पर्दे निगाहों से हटाएगी, गिर कर भी हिम्मत न हारना ए दोस्त, ये ठोकरें ही तुम्हें चलना सिखाएगी, ये ठोकरें ही तुम्हें चलना सिखाएगी। वह जीवन ही क्या दोस्तों जिसमें संघर्ष ना हो, क्योंकि संघर्ष हमारे जीवन को खूबसूरत बनाता है। एक लंबे संघर्ष के बाद मिलने वाली सफलता का मजा ही कुछ और होता है और सिर्फ सफल व्यक्ति ही जानता है कि उसने कितना संघर्ष किया है। तो दोस्तों, जब भी आप अपने जीवन में संघर्ष करें, परेशान हो रहे हों, खींच रहे हों या आपको झुंझलाहट हो रही हो, तब आप सही मायने में सीख रहे होते हैं। इस संघर्ष को अपना लीजिए, आपका जीवन संवर जाएगा।
यदि।
मैं आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में आने वाले इस बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको और भी भविष्य में आने वाले हमारे रोचक वीडियो के अपडेट्स समय-समय पर अपने मोबाइल पर मैसेज के रूप में मिलते रहें और आप इसी तरीके से हमसे जुड़े रहें। Thank you so much, thanks for watching this video.